नमस्कार, Diksha ki rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे गणपति बप्पा के लिए बेसन के मोदक, एकदम सॉफ्ट और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, आपको बहुत पसंद आएंगे। बेसन के मोदक बनाने के लिए एक कढ़ाई में हम आधा कटोरी घी गरम करेंगे। घी के गरम होते ही घी में हम डालेंगे बेसन। तो यहाँ पर घी थोड़ा सा गर्म हो गया है, अब हम इसमें बेसन डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है दो कटोरी बेसन। तो दो कटोरी बेसन में आपको आधा कटोरी घी लेना है और दोनों को मिला देंगे और इसे धीमी आंच पर अच्छे से कलर चेंज होने तक पकाएंगे। जैसे ही बेसन धीरे-धीरे भुन रहा है वैसे ही बेसन घी छोड़ रहा है। यही पहचान होती है बेसन के भुन जाने की। तो आप देख सकते हैं बेसन का कलर भी चेंज हो रहा है, बेसन ने घी कितने अच्छे से छोड़ दिया है। तो यहाँ पर हमारा बेसन भुन के तैयार है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इस मिक्सर को एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम इसे ठंडा होने देते हैं और तब तक हम स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया एक मिक्सर जार, उसमें डाल देंगे दस बारह बादाम, आठ नौ पिस्ता, छः सात काजू और दो चम्मच नारियल का बूरा और इसे हम एक बार दरदरा पीस लेंगे। और ये देखिए इस तरह से हमें दरदरा पीस लेना है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ गुड़। गुड़ को मैंने कद्दूकस कर लिया है। यहाँ मैंने एक कटोरी गुड़ डाला है और फिर से एक बार सारी चीज़ों को मिक्स होने के लिए पीस लेंगे। और ये देखिए एकदम परफेक्ट बनके तैयार है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल देते हैं। इसकी हम छोटी-छोटी बॉल तैयार करेंगे ताकि हम मोदक के अंदर आसानी से फिलिंग कर सकें। इस तरह से बॉल बना लेंगे और बिना कोई झंझट के, बिना गैस जलाए ही हमने एकदम आसानी से ये स्टफिंग बना के तैयार कर ली है। अब जो बेसन है इसे देख लेते हैं। तो ये देखिए बेसन ठंडा हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे आधा कटोरी पिसी हुई चीनी और एक चम्मच इलायची पाउडर। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसे एक जगह इकट्ठा कर लेंगे। अगर आपके मिश्रण में ज़्यादा घी हो गया हो या फिर आपको ज़्यादा सॉफ्ट लग रहा है तो आप मिश्रण को दस मिनट फ्रीज में रखें और फिर मोदक बना लें, आसानी से मोदक बन जाएंगे। अब यहाँ पर मैंने लिया है मोदक बनाने के लिए मोल्ड, इसको अच्छे से घी से ग्रीस कर लेंगे। अब हम इस मोदक मोल्ड में थोड़ा-थोड़ा मिश्रण डाल करके साइडों में इसे अच्छे से दबाते हुए एक गड्ढा सा बना लेना है। इस तरह से हमें इसे साइडों में फैला देना है और बीच में स्टफिंग के लिए इस तरह से गड्ढा सा बना लेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे स्टफिंग और थोड़ा सा मिश्रण और लेकर इसको ऊपर से बंद कर देंगे अच्छे से दबा करके।
और जो चारों ओर से थोड़ी थोड़ा मिश्रण निकल गया है उसे अच्छे से पोंछ देंगे। और ये लीजिए हमारा मोदक बनके तैयार है। कितना अच्छा मोदक बना है। तो आप भी इस गणेश चतुर्थी पर यह मोदक ज़रूर बनाएं, बहुत ही आसान है। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कैसे लगे। अब मैं आपको एक मोदक काट के दिखाती हूँ। ये देखिए कितने सॉफ्ट बने हमारे मोदक। तो आपको अगर मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ।